असलाम अलेकूम कैसे हैं जी सब ठीक ठाक हैं जबर्दस किसम का थोटा सा को इतना मुश्किल काम नहीं है सेंड्वीचेज पीजा बनाने लगी हूं यह हुग है जी दो बॉयल है किये थे मैंने हार्ट बॉयल इनको मैंने मैश काल दिया जोसी तरफ मैंने चार ब्रेड स्लाइसिज ले लिए उनके साइडों का क्रम्स उतार दिये मैंने यह गया जी इसको अच्छी तरह मैश कर लेंगे एक बड़ा टेबल स्पून मैंने मार्टरिन का डाल दिया चुटकी भर तक क्वाटर टेबल स्पून मैंने साल्ट टाला क्वाटर टेबल स्पून मैंने ब्लैक पेपर एड़ किया और इनको मिक्स कर लेंगे और मैंने दो चमच मियो आड़ कर दिया यह देखें जी यह मैंने इस पर एक्स लगा दिये और दूसरी तरफ मैं चिकन हलाल स्ट्रिप्स यह हैं वो फ्राय कर रही हूं वो भी इस पर लगा दूंगे इन्शाला यह देखें जी, यह लंबे-लंबे से स्ट्रिप्स है, चिकन स्ट्रिप्स और जवीहा कलाल के, वह मैं लाई थी, वह मैं नेस पर लगा दिये, नेस पर डाल दिये, छोड़ा सा उपर की तरफ भी लगा दिया, सैंडवेच ताके बच्चे खा लेंगे, यह लें जी, यह रेड में एक चोटा सा प्यास काट लिया, एक चमच कैचप डाली और एक सबस मिर्च डाली, और जबरदस किसम की सॉस रेडी होगी है, थोड़े से समोसे से, वह फ्राइ कर लिये, और यह चिकन स्ट्रिप्स हैं, यह रेडी कर दिये बच्चों के लिए, केक कल रात को बना दिया से, यह हो गया पीजा, और यह हो गया जी, अलहम्दलीला, अलहम्दलीला, बहुत अच्छा सा फैमिली लांच कह सकते हैं आप, और अभी तो यह लाइक नहीं करते तो, उनके लिए डिफरेंटीज, जिसे कहते हैं, करी सालन वो बना दिया, और यह बच्चेंज वाई होगे, I hope कि आपको यह अच्छा लगा होगा, चोटी सी, जबरदस किसम की, अलहम्दलीला के साथ है लांच, लाइक कीजेगा, शेड कीजेगा, ठीक है न जी, यह मैं हूँ, और यह मेरा टिम टिम कीचन है, प्लीज डू शेर एंड लाइक, लव यॉ बाई गाईज,